हलो एंड वेलकम गाईज डिवाइन टेरो ट्रिपल एट एक फ्रेश टॉपिक पर रीडिंग करने जा रहे हैं जिसका टॉपिक है करन्ट फीलिंग्स ओफ यॉर परसन यह जर्नल टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होगी जितना आपकी सिच्वेशन से रजुनेट करें उ एक डिटेल रीडिंग करें जिसमें हम उनकी फीलिंग्स, फॉट्स, इनर्जीज और लास्ट में हम लेंगे चैनल मैसेज़ भी जो के एक लॉंग टाइम हो गया कि हमने इस टॉपिक पर रीडिंग नहीं करी है परसनल रीडिंग के लिए नबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स क के अंदर मौझूद है, टिक टॉक के बायो में मौझूद है, वर्टस अप पर अप्रोच कर सकते हैं, मेसेज़स अलाउन हैं, कॉल्स अलाउन नहीं है, परसनल रीडिंग अभी फ्री आफ कॉस्स नहीं होती है, डिवाइन टेरो ट्रिपल एड को यूट्यूब पर सब्सक के जिस भी स्टेज में हैं, जिस भी फेज में हैं, टầजन ड्ल मेंटर, कॉं walant म token में हैं, इनर्जी हीज ह् आप से रीजूनेट करनी चाहिए, प्लीज डिवाइन पर संवर्स प्लि एड फी प्र पिलिंगs औफ यूर पर संवर फीन का कार्ड है iliweden का का रट कार्ड कैला इस परसन के लिए आप रेडिंग देख रहे हैं, उससे आपका ट्विन फ्लेम कनेक्शन हो सकता है, पहले ही अटेंप में कन्फरमेशन आईए, इट्स यूर डिवाइन सोल काउंटर पार्ट, spiritual, your spiritual journey is beginning, ओके जी, I think के आपके परसन की अवेकनिंग चल लाई है, telepathic, close soul connections are harmonious, synchronized, creating moments of telepathically, okay, recognition, the divine will help you recognize sign and miracles, union, the union of divine soul counterpart is a event, that being when you least expect it, okay, union की बात है, confusion, all seekers of truth experience of confusions, ask the divine to provide the answer you need, okay, I think के दो कार्ट में और लेती हूं, feelings, take time out to explore the deep emotions you are experiencing, power, the power of love is like a magnetic drawing soul together, last one is deeply, look deeply within to discover your soul purpose in your relationship, अगर मैं आपके परसन की feelings की बात करती हूं, सबसे पहली चीज़ तो यह है, कि यह आपका divine counterpart और यह जो कुछ भी आप लोगों के बीच में चल रहा है, telepathically आप दोनों एक दूसरे को बहुत जादा connect करते हैं, और दोनों अभी अभी अपने अपने illusions में हैं, ठीक है, यहाँ पर confirmation है कि आप एक spiritual journey का part हैं, और अगर तो आप female, as a female इस reading को देख रही हैं, तो आपके उपर awakening हो चुकी है, कि आप किसी soulful journey का part हैं, बट अगर आप male person देख रहे हैं, तो आपकी awakening का time period चल रहा है, यानि कि divine की तरफ से जो आपको signs और signal प्रोवाइट किये जा रहे हैं, एक spiritual journey का आपको बताया जा रहा है, यहां पर मैं confirmation देख सकती हूँ आपको इस हवाले से, कि अक्सर लोग कहते हैं, कि ma'am हमें कैसे पता चले, x, y, z, और ज़रूरी नहीं है, कि यह husband के लिए ना हो, यह आपके partner की feelings होती हैं, आप contact में हैं, no contact में हैं, official commitment में हैं, नहीं हैं, long distance पे हैं, matter नहीं करता, बड़, आपके partner की awakening का time चल रहा है यह, और वो आपको बहुत ज़्यादा connect करें, telepathically, आप जो wives pick करते हैं, sometime आपको ऐसा होगा, कि आपको बैठे बैठे, अचानक से तब्यत का घबराना, एकदम से negativity हावी हो जाना अपने उपर, और बार बार इस person का खयाल दिमाग में आना, जबके आप अपनी feeling से कुछ ज़्यादा ही बेजार हो रहे होंगे, कि ये मेरे दिमाग से क्यों नहीं निकल रहा है, या इतने टाइम के बाद मुझे इसका खयाल क्यों आ रहा है, मैं एक past life connectionship या जो हमारा initial stage थी relationship की, वो चीज़े आप बहुत ज़्यादा recall करते वे नज़र आ रहे हैं, क्यों? क्योंकि ये person जो है continuously आपको telepathically vibe send कर रहा है, क्योंकि आप 24-7 इसके mind में चल रहे हैं, अगर इस card को गौर से देखें, confusion का card के बहुत ज़्यादा दिमाग से जटकने की कोशिश लेकिन बार बार दिल का कहना कि किसी तरीके से हम reunite हो जाएं, किसी तरीके से हमें इस relationship में recognition बेल जाएं, एक power है, जो कि divine की तरफ से enlightenment की तरफ आ रही है, कि एक magnetic attraction वो feel कर रहे हैं, हो सकता है, कभी आप लोग साथ हों, आप लोगों का meet up हुआ हो, और इस person ने आपका हाथ पकड़के, आपके हाथ की लकीरे चेक की हो, या आपका हाथ पकड़के, आपको महसूस किया हो, और अपने emotions जाहिर करने की कोशिश की हो, एक वो sign और वो moment बहुत जादा याद करते हुए नजर आ रहे हैं, उनकी feelings point of view में clearly नजर आ रहा है, कि वो time वो moment डिवाइन की तरफ से इनको continuously signs प्रोवाइट किये जा रहे हैं, और इसी लिए ये union manifest कर रहे हैं, क्यूंकि हो सकता है, इनको ऐसा लगा हो, कि मैं इस relationship से असानी से निकल जाऊंगा, मैं इस relationship को असानी से भूल जाऊंगा, but it's no contact situation के अंदर इनको पता चला है, कि कहीं न कहीं आप दोनों की soul आपस में जोड़ती हैं, यानि कि आप दोनों एक दूसरे की energy को mirror करते हैं, यानि कि आप जब इस relationship में होंगे, तो आपने अपना अक्स इस इंसान के अंदर देखा और इस इंसान ने अ अपना अक्स अपनी strength आपके अंदर देखी, but twin flame connection में होता ही ऐसा है, बहुत जादा define तो नहीं कर सकती, but ये twin partner आपको आपकी life में एक आपको spiritual journey से जोड़ने के लिए आता है, आपकी awakening के लिए आता है, जबके divine soul counterpart, जो कि आपका twin flame partner होता है, उसकी awakening उस वक्त होती है, जब आप इस journey में बहुत आगे निकल चूपे होते हैं, जब आप इन चीजों के उपर agree कर जाते हैं, कि ठीक है हमारा साथ नहीं लिखा हुआ, और यही मेरी life का purpose था, और मुझे उन चीजों को नहीं सोचना, उस तरफ नहीं जाना, वहीं से twin partner की awakening स्टार्ट होती है, और फ feelings point of view से मैं बात करती हूँ, तो इनके mind में clarity चल रही है कि किसी तरीके से situation को balance किया जाए, और बहुत deeply जाके इस connection के बारे में सोचा जा रहा है, कि हमारे मिलने का purpose क्या था, हम इस relationship के अंदर क्यों आए, और कितने रिष्टे हैं इस दुनिया में जो बनते हैं, बिगडते है तूटते हैं और लोग अपने अपने रास्तों पे हो जाते हैं, बट हम अपने रास्तों को अलग करने के बावजूद भी क्यों जहन से नहीं निकाल पाते एक दूसरे को, क्यों हम पुरानी बातों को मुस्तकिल recall करते रहते हैं, तो confusion है, और जब जितना confused mind में ये जितना soul searching करते हैं, उतने ही science इनको divine की तरफ से provide किये जाते हैं, ये part 1 है, इसको part 2 से extend करते हैं, अपना बहुत ख्याल रखेगा, take care and bye-bye.